और चलिए अब बात करेंगे आस्था के महापर्व छठ पूजन की, जहां छठ पूजन का आज तीसरा दिन है और आज डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। और आज जहां ये एक सबसे बड़ा आस्था का एक ऐसा संगम होता है, ऐसा माहौल होता है जहां व्रती महिलाएं डूबते सूर्य को अर्घ देकर जहां प्रार्थना करती हैं। चार दिनों तक चलने वाले इस महापर्व छठ का आज ये तीसरा दिन है और आज डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। इसी संध्या, इसे संध्या अर्घ भी कहते हैं, यानी कि शाम के वक्त अर्घ देना। उगते सूर्य को अर्घ देने की रीति कई व्रतों में रहती है, लेकिन डूबते सूर्य को अर्घ देने की परंपरा सिर्फ छठ में ही है। अर्घ देने से पहले बांस की टोकरी में फला ठेकुआ, फलों को और ठेकुआ, चावल के लड्डू, पूजा के सामान को सजाया जाता है। सूर्यास्त से कुछ समय पहले ही सूर्यदेव की पूजा होती है। फिर डूबते हुए सूर्यदेव को अर्घ देकर पांच बार परिक्रमा की जाती है। और पौराणिक मान्यताओं के अनुसार शाम के वक्त सूर्य अपनी पत्नी प्रत्यूषा के साथ रहते हैं, इसीलिए छठ पूजा में शाम के समय सूर्य की अंतिम किरण प्रत्यूषा को अर्घ देकर उसकी उपासना की जाती है। कहा जाता है कि इससे व्रत रखने वाली महिलाओं को दोहरा लाभ मिलता है। जो लोग डूबते सूर्य की उपासना करते हैं उन्हें उगते सूर्य की भी उपासना करनी जरूरी होती है। ज्योतिषी कहते हैं कि ढलते सूर्य को अर्घ देकर कई मुसीबतों से छुटकारा पाया जा सकता है। इसके साथ ही इससे सेहत से जुड़े हुए जो समस्याएं होती हैं वो भी दूर होती हैं और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी ढलते सूर्य को अर्घ देने से आंखों को रोशनी मिलती है। और इसी के साथ खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। दिन की ये महज शुरुआत है। आगे आगे जैसे जैसे खबरें बढ़ेंगी jansatya news पर भी खबरों का सिलसिला बढ़ेगा। इसी तरह आप jansatya news से जुड़े रहिए। हमारी ये पूरी रिपोर्ट आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपनी प्रतिक्रियाएं दर्ज कराना भी ना भूलें। नमस्कार।